जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का। आज हम बात करेंगे कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि के राशिफल की चर्चा करेंगे और अंत में उपाय की चर्चा भी करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखे व सुने, तभी आप कुंभ राशि वालों के राशिफल की पूरी जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, यानी मून साइन पर। जिन लोगों को अपनी राशि नहीं पता है वो लोग अपनी जन्म कुंडली में ये देख लें कि चंद्रमा उनकी किस राशि में है। जिस राशि में चंद्रमा है वही उनकी राशि है। जिनके पास जन्म कुंडली नहीं है वो अपने नाम के पहले अक्षर से अपनी नाम राशि जान सकते हैं और ये राशिफल अपनी नाम राशि से देख व सुन सकते हैं। और कौन-कौन से अक्षर कुंभ राशि में आते हैं वो आप वीडियो में देख सकते हैं और अपनी राशि जान सकते हैं। तो चलिए मित्रों, पहले आज का विचार जान लेते हैं। मित्रों, आप किसी का भाग्य नहीं बदल सकते, लेकिन अच्छी प्रेरणा देकर किसी का मार्गदर्शन तो कर ही सकते हैं। श्री कृष्ण कहते हैं, जीवन में कभी मौका मिले तो सारथी बनना, स्वार्थी नहीं। बीते कल और आने वाली कल की चिंता कभी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जो होना है वो होकर रहेगा। जो होता है अच्छे के लिए होता है, इसलिए वर्तमान का आनंद लें। कोई विश्वास तोड़े तो उसका भी धन्यवाद करो, क्योंकि वही हमें सिखाते हैं कि विश्वास बहुत सोच समझकर करना चाहिए। समय से ज़्यादा सिर्फ उन्हीं रिश्तों की कद्र करो जिन्होंने समय पर आपका साथ दिया हो। चलिए मित्रों, पहले चंद्रमा का गोचर जान लेते हैं। चार बजकर इकतीस मिनट से चंद्रमा कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे एक मार्च को, और दो और तीन मार्च को भी चंद्रमा कुंभ राशि में ही रहेंगे। जब चंद्रमा कुंभ राशि में चार बजकर इकतीस मिनट को सायंकाल में एक मार्च को कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे तो वो गुरु के साथ गोचर में होंगे, क्योंकि गुरु का गोचर कुंभ राशि में यानी आपके प्रथम भाव में पहले से ही है और वहां पर ही चंद्रमा का गोचर होगा, वहां ही चंद्रमा प्रवेश करेंगे कुंभ राशि में। तो चंद्रमा का गोचर गुरु के साथ होगा। तो जब गुरु के साथ चंद्रमा का गोचर होगा तो वहां पर गुरु और चंद्रमा मिलकर एक योग का निर्माण करेंगे, जिसे बोलते हैं गज केसरी योग। तो गज केसरी योग का निर्माण होगा, आपकी राशि में होगा, आपके प्रथम भाव में होगा, जो कि चंद्रमा और गुरु की युति से होगा और इनकी संयुक्त दृष्टि, पूर्ण दृष्टि, सप्तम दृष्टि सप्तम भाव पर होगी। तो आपको एक मार्च को शाम को चार बजकर इकतीस मिनट के बाद और 3 मार्च तक, यानी 2 और 3 मार्च, यानी 3 मार्च तक चंद्रमा के गोचर के परिणाम बहुत अच्छे मिलने वाले हैं, क्योंकि गुरुदेव के साथ गोचर होगा और गज केसरी योग का निर्माण होगा, तो धन के मामले में आपको दिक्कतें नहीं होंगी। व्यापार कारोबार में सफलता मिलेगी, नौकरी क्षेत्र में सफलता मिलेगी, अपने बॉस से संबंध आपके मधुर रहेंगे, व्यापारिक पार्टनर के साथ संबंध मधुर रहेंगे, पत्नी के साथ संबंध अच्छे रहेंगे और आपका जो जीवन साथी है, अगर कोई व्यापार कारोबार करता है तो उससे आपको लाभ मिलेगा। प्रेमी प्रेमिका के साथ संबंध अच्छे रहेंगे और आपके व्यापार कारोबार में सफलता मिलेगी, नौकरी में सफलता मिलेगी, धन मान के सम्मान की कोई कमी नहीं होगी, शिक्षा में सफलता मिलेगी, प्रेम संबंधों में सफलता मिलेगी, धर्म कर्म में रुचि रहेगी, धर्म कर्म में आपका मन लगेगा और आपके गुरु के साथ संबंध अच्छे रहेंगे, पिता के साथ संबंध अच्छे रहेंगे, पारिवारिक संबंध अच्छे रहेंगे। तो इस प्रकार के काफी अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे 2 और 3 मार्च को, 1 मार्च को चार बजकर इकतीस मिनट से लेकर और 3 मार्च तक इस तरह के परिणाम देखने को आपको मिलेंगे। 4 और 5 मार्च को चंद्रमा मीन राशि में प्रवेश करेंगे, यानी आपके दूसरे भाव में करेंगे। दूसरे भाव में प्रवेश करेंगे, छठे भाव के स्वामी हैं, तो आपको परिवार के सदस्यों के साथ तालमेल बनाकर चलना होगा, वाणी पर संयम रखना होगा और धन के मामले में अचानक हानि और अचानक लाभ के योग बनेंगे और आपके जो वाणी है वैसे मधुर रहेगी, लेकिन आप अपनी वाणी को लेकर परिवार में कोई व्यर्थ का वाद विवाद खड़ा कर सकते हैं, माता के साथ वाद विवाद हो सकता है। इन सभी बातों का ध्यान रखें और धन के मामले में, कारोबार के मामले में भी अचानक लाभ हानि के योग देखने को मिलेंगे और जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान आपको रखना होगा। इन बातों को ध्यान रखकर चलना होगा। 4 और 5 मार्च को चंद्रमा के गोचर के परिणाम जो मीन राशि में होंगे वो सामान्य परिणाम ही कहे जा सकते हैं, वहां पर आपको सामान्य परिणाम ही मिलेंगे। और इस समय पर आपको अपने खान पान का ध्यान रखना होगा। खान पान का अगर ध्यान रखेंगे तो बेहतर स्वास्थ्य रहेगा। ऐसे में अच्छा खान पान लें, नियमित रूप से योग प्राणायाम करें, इस बात का ध्यान रखें। और आप पैसों की अहमियत को समझने के बावजूद भी अपने धन को थोड़ा सा आप बेबाक तरीके से खर्च करते हैं, तो इस बात का ध्यान रखें कि इस समय पर थोड़ा बजट बनाकर चलें तो आपके लिए अच्छा होगा। कार्य क्षेत्र की अतिरिक्त जिम्मेदारियां इस समय आपको मिल सकती हैं, जो कि आपको थोड़ा बहुत टेंशन दे सकती हैं और उस टेंशन को दूर करने के लिए आप अपने नियमित दिनचर्या में थोड़ा बदलाव रखें। आपके जो लोग प्रिय हैं उनके साथ थोड़ा समय बिताएं। अगर आपका कोई प्रेमी प्रेमिका है तो उसके साथ भी समय बिता सकते हैं और अपने तनाव को दूर करने का प्रयास करें। और जो लोग छात्र हैं उनको इस समय अच्छे परिणाम मिलेंगे और इस बात का ध्यान रखें, आपकी शिक्षा के क्षेत्र में अगर आप मेहनत करते हैं तो आपको विशेष सफलता इस समय पर मिल सकती है। मन पढ़ाई में अधिक लगेगा, जिससे आपका प्रदर्शन भी अच्छा रहेगा। इस तरह के कुछ परिणाम देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए उपाय की बात कर लेते हैं। अगर उपाय की बात करें तो आप शुक्रवार के दिन चावल चीनी का दान दे सकते हैं किसी गरीब को, और किसी गरीब को आप दही और चावल, पके हुए चावल और दही का दान भी कर सकते हैं, यानी उसका भोजन करा सकते हैं, उससे भी लाभ आपको मिलेगा। तो इसमें से आप खीर भी खिला सकते हैं। तो इसमें से जो भी उपाय आप कर सकें कर लें। किसी निर्धन व्यक्ति को अगर आप ये सब दान करते हैं तो उससे निश्चित ही मित्रों आपको लाभ मिलेगा। मित्रों, आज मैंने आपसे कुंभ राशि वालों के राशिफल के बारे में कुछ चर्चा की। ये राशिफल सामान्य राशिफल है, सभी जातकों पर पूर्ण रूप से प्रभावी होगा ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है, क्योंकि आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति और आपकी वर्तमान दशा और अंतर्दशा और फिर ग्रहों के गोचर की स्थिति, इन सभी बातों पर बहुत कुछ निर्भर करता है। आप सभी स्वस्थ रहें, आयुष्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है। जय श्री कृष्ण।